बिहार में बहार है चारू तरफ बाढ़ ही बाढ़ है और आप देख सकते हैं यहां पे पूरा एक तरफ सुखार तो एक तरफ बाढ़ ही बाढ़ है यहां पे जनता के द्वारा जो देखा जा सकता है जो यहां के लोग है वो चारो तरफ पानी में चारो तरफ पानी ही पानी है इह लोगों के लिए मतलब कोई राहत सामगरी नहीं है यहां पे हम बता दें यह दर्बहंगा जिला से लगभग 15-20 किलोमीटर के दूरी पर से जाते हैं इस नाव से और सरकार के तरफ से उनको क्या सुब्धा मिली हुई है आप लोग को सरकार के तरफ से कोई सुब्धा आप लोग का पुड़ा गाउं जलमगन हो गया है सरकार के तरप से कोई रहात समगरी तो आप लोग तो इतने मतलब इस नाव में इतने लोग सवार हो गए है तो आप लोग जान को जोखी में डाल के अपने गाउं जा रहा है आप देख सकते हैं यहाँ पे लोगों का क्या अपना दुखरा सुना रहे हैं यहाँ पे इस्थिती बहुत ही दैनिये हो चुकी है और सरकार के तरप से कोई वेकलपिक वेवस्था नहीं है यह जगह दरभंगा सहर से लगभग 15 से 20 किलो मीटर के दूरी पर इस्थित हाया घाट है और हाया घाट के नया टोला के लोग जो की जान को जोखिम में डालके यह लोग अपने गाउं जा रहे हैं और यहां देख सकते हैं दूर में वो छट जो की डूब चुका है और छट के उपर से पानी चल ला है और सरकार नदारत है बाड की इस बीवीसिका को आप अपने नजरों से देख सकते हैं इस परिस्तिती में कुछ समाजिक संगठन जो की आगे आये हैं और राहत सामगरी लेके यहां पे वो पहुंचे हैं आई हम बात करते हैं एक समाजिक संगठन मितला स्टूडेंट यूनियन के सदस से वो क्या कहते हैं किया आप लोग क्या वेकलपीक विवस्था किये हैं इन लोगों के लिए हमलोग के जो अभीắt काली विवस्था की हैं कि जो भी बाड़ त्रीरित लोग हैं जो पानी के बीच फशे हुए हैं घर में उन तक पका हुआ पकवान खाना नहीं कहुंच रहा है उन लोग को घर-घर जाकर के जो है सो घर-घर तक हम लोग के पास है पका हुआ पाकवान, चूरा, सुखा, खाना वो सब लेकरके घर-घर जाकर के बितरंग करते हैं धन्यवाद, नाम क्या हूँ आपका? मेरा नाम विकास कुमार चौधरी हुआ आए हम बात करते हैं यह समासे भी इनसे बात करते हैं जो बिहार सरकार के द्वारा यहां पे बाढ रहात के लिए कोई वैकलपिक विवस्ता नहीं है इस परिश्तिती में आप यहां के लोगों के लिए क्या कर रहा है बाठ में जितना संभब हो रहा है हम लोग मितला स्टूदेंट यूनियन के तरफ से अभी हाया घाट में हम लोग फोन सा जगा है लवटूला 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 लिलासपूर है विलासपूर लोग जो है सो पानी से त्रस्त हैं खाने को दिखाथ है इसलिए हम लोग मितला स्टुडेंट यूनियों सब राहत ले करके हर जगा जितना संभब हो रहा है हर जगा लोग को देने का काम कर रहे हैं धन्यवाद ये समासे भी हैं जो समासे भी लोग सरकार के लोगों के द्वारा कोई व्यक्ववस्था नहीं है इस पर इस्तिती में आप के आप लोगों के लिए क्या किया जा रहा है यह निया टोला है घर्ट विलास्पूर इधर नदी के बीच में बहुत सारे घॉप फशे हुआ है जहना उसे बाढ़ रात ले जाने में मित्राश्टुडेंट के इनिन के तरफ से बहुत से चाबल चुरा बिस्कुट सबाय है जब अभी निया टोला में बित्रन होंगे बात कर decision है कि वेएखल पिवेस्ता है आप लोगों को बाड रात के लिए सरकार कुछ कर रहे हैं या नहीं कर रही है है क्थो यहां पे लोग देख सकते हैं किस तरह खाने को मोहताज हैं, चारों तरफ आप लोग कैसे मुद्धत में परे हुए हैं, लोग चारों तरफ सरकार के तरफ से लोगों का काना है, जो यहां पे नाउ की कोई, वैकलपिक विवस्ता नहीं है, लोग जान में जोखिम में डालके लोग नाव से यात्रा करते हैं और बीच फसे पचारो तरफ पानी के बीच में फसे गाउं जिस मतलब उस गाउं में ये लोग नाव से जाते हैं और पूरे जान को जोखिम में डालके ये लोग यात्रा करते हैं यहां से और ये लोग जाते देखते हैं नाओ पे जाते हैं फिर थिर पणिये कि पानी डादा है कुछ दियता है तो सब लूट के खा दयारा कुछ डर नहीं लगता है अने नाओ में जब शते हैं तर दो ड्रीय प्राई टके आंगे अपना जान बचाने के लिए तो आना पड़ता है नहीं है मैं इनसे कुछ पुछ ना चाहता हूँ इन्हें आप देख सकते हैं आप जब नाव में आते हैं तो आपको डर नहीं लगता है सरकार के तरब से आपके पास कुछ मोहिया नहीं मिला अभी तक आप जी देख सकते हैं ऐसे ऐसे महिला जो प्रेगरेंट होने के बाद नाव में सफर करते हैं देखिए नाव का इस्तिती बहुत ही खराब है नाव के अंदर पानी आ गया है लोग जान को जोखी में डालके यहां से सफर करते हैं लोग जान को जोखी में डाले हुए हैं और जान को जोखी में डालके जा रहे हैं आप देख सकते हैं जो दूर दूर तक कहीं कोई घर नजर नहीं आता है, चारो तरफ पानी ही पानी है, कुछ संस्थान, कुछ समाजिक संस्थान लोग आगे बढ़े हैं, और आगे बढ़ के यहां पर राहत वित्रन का कार्ज कर रहे हैं, बिहार में बार्ड की बिभीसिका इस तरह है, लोगों को कोई उचित व्यवस्था नहीं है, आप लोग भी बाड पिरिती हैं क्या, तो आप लोगों को क्या समस्या है, घर में पानी भूस अब बान पर अगोरे हुए, पनी लिद करके भी ले गया, पनी नीला नहीं आज सक, सबी लोग सुन सकते हैं, जो कितने दुख के इस घरी में, लोग कैस अब मानते हैं कि पांच हाथ पनी दिया अच्छा हाथ पनी दिया उससे उसमें बालबच्चा का बुजारा होता है फट गिया अभी कैसे रहेगा कितने आदमी का मिल रहा है इस पर कोई सरकार का नहीं अच्छी नहीं है तो यहां का इस्तिति काफी खराब है कुछ समाजिक संगठन के लोग हैं जो आगे आए हैं बताईए आपका संगठन मतलब बाढ़ पिरित के लिए क्या कर रही है हमारा शंगठन हर एक बार पिरिते से जाके मुलाकात कर रही है उनको जो जो शमान जो हमारे पास उपस्तित है उन लोग को फलक्द करा रहा हूं साथी साथ हर एक जगा पे जहां जहां मेडिकल केम्प लगाने की अनुमती यानि विवस्था करवाया जा रहा है कोई ऐसा आधी फरिस्ता है जो हमारे मदद करें अभी तक उनके नजर में ऐसा कोई नहीं है इसलिए जिसको देखते हैं जिनको देखते हैं अपना हरास निकाल देते हैं इन लोग का जाईज है इन लोग का घुश्चा करना भी जाईज है धन्यवाद ये कुछ लोग हैं जो आगे आये हैं बारपीरितों की सेवा करने के लिए आप लोग देख रहे हैं सभी के चेहरे पे एक डर और एक खौप सा बना हुआ है जो कब कुदरत का कौन सा खेल हमारे उपर हो जाएगा और हम लोग कब कहा जाएंगे उसका कोई गारंटी नहीं है आप देख सकते हैं दूर दूर तक कहीं घर के छट के उपर से पानी चल रहा है चारो तरफ पानी ही पानी है और गाउं का गाउं डूब चुका है आईए हम यह आपको दिखा रहे हैं जो यह देखिए रेलवे लाइन पे लोग कैसे अपना बसेरा बनाये हुए हैं और बसेरा बनाके रह रहे हैं उनको सरकार के तरफ से कोई रहात समगरी अभी नहीं पहुँच रहा है और जिला परसासन के कान में जूतक नहीं रहें रह है और हम आगे भी लाइव रहेंगे आगे भी हम आपको दिखाएंगे यहां पर बाड़ पिरितों की जो समस्या है यहां देख सकते हैं लोगों को लोग काफी हतुतसाहित हैं देख रहा है लोगों को दूर-दूर तक आप देख लीजे चारा तरफ पानी ही पानी है अब हम लोग आ गए हैं बीच नदी में जहां पे पूरा एकदम नाव में पानी गूसरा है आप देख सकते हैं नाव में भी हलका हलका पानी आ रहा है नाव में भी पानी है और इस परिस्तिती में हम लोग अब दूर दूर तक कहीं घर नहीं नदी के उस पार कुछ बाट प्रित से हम बात करेंगे जो वहां पे उन लोगों को क्या सुर्धा जिला प्रसासन के तरफ से मिला है अभी हम लोग देख सकते हैं अब लीच नदी में ह वहांगा झाल करेंगेवा हैं प्रूद से नदी के तरफ से जब अपीक पारीच थेक पारीच